प्रिय विद्यार्थियों, आज की कक्षा में आप सबका स्वागत है। मैं हूं मदन सिंह। आज हम क्षितिज भाग एक से वाख शीर्षक जो कविता है उसका अध्ययन करेंगे। वाख शीर्षक कविता की कवयित्री ललद्यद हैं। ललदद्य कश्मीरी भाषा की एक लोकप्रिय संत कवयित्री थीं, जिनका जन्म 1320 ईस्वी में कश्मीर के पामपोर के सिंहपुरा गांव में हुआ था। उनके जीवन के बारे में प्रामाणिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। उन्हें कश्मीर में ललेश्वरी, लला, लल योगेश्वरी तथा लला रिफा आदि नामों से भी जाना जाता है। यह माना जाता है कि अपने वैवाहिक जीवन से दुखी होकर उन्होंने सांसारिक सुखों का त्याग किया और 26 वर्ष की उम्र में गुरु सिद्ध श्रीकंठ से दीक्षा ली। इस महान कवयित्री की मृत्यु सन तेरह सौ बानवे ईस्वी में हुई। ललद्यद की काव्य शैली को वाख कहते हैं। उनके वाख कश्मीर में मौखिक रूप से पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रहे हैं। उन्हें अपने वाखों में जाति और धर्म की संकीर्णताओं से ऊपर उठकर भक्ति के मार्ग पर चलने का संदेश है। उन्होंने अपनी रचनाओं में जनता की सरल कश्मीरी भाषा का प्रयोग किया है। प्यारे बच्चों, ललदद्य एक ऐसी कवयित्री थी, अगर हिंदी कविता के किसी कवि के साथ उनकी तुलना की जाए तो कबीरदास के साथ उनकी तुलना की जा सकती है। जिस तरह से कबीरदास ने धार्मिक आडंबरों का विरोध किया, समाज की धार्मिक संकीर्णताओं का विरोध किया और बेबाक तरीके से अपनी बातें कहीं, उसी तरह से कश्मीरी जनमानस में ललदद्य जो है अपनी बात बेबाकी तरीके से करने के लिए जानी जाती हैं। श्रीकंठ जी के पास जब वे गईं दीक्षा लेने के लिए, तो श्रीकंठ ने कहा कि बाहर से मुख मोड़ और अपने अंतर को समझ। यह बात गुरु मंत्र के रूप में उन्होंने अपने जीवन में स्वीकार किया और सांसारिक मोह माया के बंधनों से मुक्त होकर अपना संपूर्ण जीवन ईश्वर की भक्ति में समर्पित कर दिया। तो आइए आज हम उनके द्वारा कहे गए जो वाक हैं उनका अध्ययन करते हैं। वाक का शाब्दिक अर्थ होता है वाणी या कथन।
जिस तरह से कबीरदास के दोहे प्रचलित हैं, तुलसीदास की चौपाइयाँ प्रचलित हैं, रसखान के सवैये प्रचलित हैं, उसी तरह से कश्मीर में ललदद्य के वाख प्रचलित हैं। उन्होंने अपने वाखों के माध्यम से आत्म शुद्धता, सदाचार और मानव धर्म की अलग जगाई, जो सदियों बाद आज भी कश्मीर के लोगों के कंठ में उनके वाख रचे बसे हैं। तो आइए उनके वाखों का बारी बारी से अध्ययन करते हैं। पहला वाख है, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करें देव भवसागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, जी में उठती रह रह हुक, घर जाने की चाह है मेरे। कवयित्री इन पंक्तियों के माध्यम से यह कहना चाहती हैं कि यह जो जीवन है या जीवन रूपी जो नाव है, यह जीवन रूपी नाव कच्चे सांसों की डोर से बंधी हुई है और इस नाव को कच्चे धागे रूपी या कच्चे सांसों, इस जीवन की डोर को सांस रूपी कच्चे धागे से वह खींच रही है। पता नहीं कब ईश्वर की कृपा उन पर होगी, ईश्वर उन्हें इस भवसागर से पार लगाएंगे। इस बात को लेकर वह विकल है, उसके मन में इस बात को लेकर बेचैनी है और वह चाहती है कि उस पर ईश्वर की कृपा हो ताकि इस भवसागर को वह आसानी से पार कर सके। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे हैं मेरे। पानी टपके कच्चे सकोरे, कच्चे सकोरे का अर्थ होता है मिट्टी का पात्र जो कच्चा है, उस मिट्टी के पात्र में बहुत देर तक पानी रह नहीं सकता। वह कहना चाहती है कि वह ईश्वर को पाने के जो भी प्रयास कर रही है वे सारे प्रयास विफल हो रहे हैं। बार बार उसके जी में उस परमात्मा से मिलने की हुक पैदा होती है, आकुलता पैदा होती है, क्योंकि वे कहती हैं कि घर जाने की चाह है मेरे। वे परमात्मा के साथ अपने आप को एकाकार करना चाहती हैं।
इसलिए वह कहती हैं कि रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, ये सांसें जो है इस जीवन रूपी नाव को खींच रही है, पता नहीं कब परमात्मा की कृपा उन पर होगी और वे उन्हें भवसागर पार लगाएंगे। वे परमात्मा को पाने के लिए जो भी प्रयास कर रही हैं, सारे प्रयास विफल हो रहे हैं। बार बार उस परमात्मा से मिलने की चाहत उनकी बढ़ती जा रही है। वे उस परमात्मा से मिलकर अपने आप को एकाकार करना चाहती हैं। आत्मा हमेशा यह प्रयास करती है कि परमात्मा के साथ एकाकार हो जाए और यही जीवन की मुक्ति है। तो कवयित्री अपने आप को इस जीवन मरण के चक्र से मुक्त करना चाहती है, इसीलिए वह उस परमात्मा से मिलना चाहती है, वह अपने घर लौटना चाहती है। अब आइए हम एक और दूसरे वाक्य की ओर जाते हैं। खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, न खा कर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेंगी सांकल बंद द्वार की। खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, न खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेंगी सांकल बंद द्वार की। इस वाक्य के माध्यम से कवयित्री यह कहना चाहती हैं कि पूरा जीवन जो है उनका अपनी इंद्रियों को तृप्त करने में ही व्यतीत होता रहा। वे जीवन भर अपने भरण पोषण के बारे में ही सोचती रहीं और जिसके कारण उस परमात्मा से अब तक वे वंचित रहीं। वह कहती हैं कि खा खा कर कुछ पाएगा नहीं। अगर हम इसी तरह से अपने भरण पोषण के बारे में ही चिंतन करते रहें तो हम परमात्मा तक नहीं पहुंच पाएंगे। और यदि हमने खाना छोड़ दिया, यदि हमने व्रत उपवास करना शुरू कर दिया, तो हमारे अंदर एक अहंकार भाव आ जाएगा। हम यह समझने लगेंगे कि हम परमात्मा के बहुत बड़े भक्त हो गए। और जब अहंकार भाव मनुष्य में आता है तो परमात्मा उसके हृदय में कभी विराजमान नहीं होते। इसीलिए कवयित्री कहती हैं कि समखा तभी होगा संभावी।
अपनी आंतरिक और बाह्य इंद्रियों का तुम शमन कर, अपने आंतरिक और बाह्य इंद्रियों को तुम नियंत्रित कर, और जब तुम अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करने में सफल हो जाओगे तभी तुम्हारे हृदय में समानता के भाव का उदय होगा, समभावी तुम बनोगे। जब तक सभी प्राणियों के प्रति समानता का भाव हमारे हृदय में उत्पन्न नहीं होता, तब तक हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाते। हमारे मन के जो बंद दरवाजे हैं उनकी जंजीरें नहीं खुलती। समभाव जीवन में आने के बाद हमारे मन के द्वारों की सांकल खुल जाती है, उनकी जंजीरें खुल जाती हैं और हमारी चेतना व्यापक हो जाती है, हमारा मन मुक्त हो जाता है। अब आइए हम तीसरे वाक्य का अध्ययन करते हैं। तीसरा वाक्य है, आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जेब टटोली कौड़ी न पाई, माझी को दूं क्या उतराई। इस वाक्य के माध्यम से कवयित्री ने हठ योग की साधना की चर्चा की है। योग में हमारी जो तीन नाड़ियां हैं, ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना, इन तीन नाड़ियों के द्वारा ही योग होता है, साधना होती है। वे कहती हैं कि हमने यह जीवन जो है सीधे तरीके से प्राप्त किया है, सीधी राह से हम आए। ईड़ा और पिंगला के द्वारा यह जीवन हमें प्राप्त हुआ, लेकिन संसार में आने के बाद मैं सीधी राह चल न पाई। जीवन में आने के बाद बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो हमारे जीवन को प्रभावित करती हैं और हम कई तरह के बुरे कार्यों में भी लिप्त हो जाते हैं। हमारे मन में कई तरह के विकार आ जाते हैं। उनको कहा गया है कि गई न सीधी राह, सुसुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह।
सुषुम्ना पुल पर, सुषुम्ना नामक पुल पर खड़ी थी, अर्थात हठयोग के तरह तरह के तरीके अपनाती रही, परमात्मा को पाने का प्रयत्न करती रही, लेकिन सारे प्रयत्न विफल हुए और इसी प्रयास में जीवन का एक बहुत बड़ा भाग बीत गया। कहीं ना कहीं कवयित्री के मन में इस बात का पछतावा है कि हठयोग के कारण जो है वह इस तरह से अपने जीवन में भटक गई कि परमात्मा को वह प्राप्त नहीं कर पाई, जो सदकर्म उसे जीवन में कमाने थे, अर्जित करने थे, वह अर्जित नहीं कर पाई। और जीवन के एक पड़ाव पर आने के बाद जब वे सोचती हैं, आत्मालोचन करती हैं कि मैंने जीवन में क्या प्राप्त किया, कौन सा ऐसा सत्कर्म किया, कौन सा ऐसा अच्छा काम किया, तो वे देखती हैं कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, कौड़ी न पाई, उन्होंने जीवन में कुछ भी अर्जित नहीं किया। अब ऐसे में बार बार उन्हें यह चिंता सता रही है कि मैं माझी को, अर्थात जो मेरे जीवन रूपी नैया को किनारे तक ले जाएगा, उसे उतराई में क्या दूंगी, पारिश्रमिक के रूप में क्या दूंगी। परमात्मा जो हमारे जीवन रूपी नैया को पार लगाता है, गुरु जो हमारे जीवन की नैया को किनारे तक पहुंचाता है, अब वह उस माझी को, उस नाविक को, उस गुरु को, उस परमात्मा को उतराई में क्या दे पाएगी? क्योंकि उसके पास सदकर्मों की जो पूंजी होनी चाहिए, उसने वह पूंजी अर्जित नहीं की है। इसीलिए कहती हैं कि संसार में मैं सीधी राह से तो आई थी, लेकिन सीधी राह चल न पाई। सुषुम्ना सेतु पर खड़ी रही, हठयोग करती रही, लेकिन इसी प्रयास में सारा जीवन जो है व्यतीत हो गया और उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ। प्रिय विद्यार्थियों, अब चौथे वाक्य का अध्ययन करते हैं। थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान।
इस वाक्य के माध्यम से कवयित्री यह कहती हैं कि परमात्मा जो है कण कण में व्याप्त है, हर कण में है, हर प्राणी में वह विद्यमान है, उसकी उपस्थिति हर जगह है, क्या हिंदू क्या मुसलमान। यह जो हम भेद करते हैं, यह जो अंतर करते हैं, यहाँ परमात्मा को लेकर किसी तरह के भेद की आवश्यकता नहीं है। परमात्मा हर प्राणी में विद्यमान है, चाहे वह किसी रूप में है। तो ऐसी स्थिति में वे कहती हैं कि ज्ञानी है तो स्वयं को जान। यदि तुम अपने आप को ज्ञानी कहते हो तो यह आवश्यक है तुम स्वयं को जान लो, अपने आप को पहचान लो। और तुमने यदि अपने आप को पहचान लिया तो यह समझो तुम्हें परमात्मा के दर्शन हो गए। यह वही है साहिब की पहचान। आत्मज्ञान का होना इस बात का द्योतक है कि हम परमात्मा को पहचानने की क्षमता रखते हैं या परमात्मा को पहचानने का सामर्थ्य हमारे अंदर आ गया है। इसी तरह की बात कबीरदास ने भी कही है। कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बन माही, ऐसी घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। परमात्मा तो हमारे अंदर विद्यमान है, प्रकृति के हर कण में विद्यमान है, उसे इधर उधर ढूँढने की आवश्यकता नहीं है और भेदभाव करने की आवश्यकता नहीं है। क्या हिंदू क्या मुसलमान, यदि हिंदू है तो हिंदू के हृदय में परमात्मा है, मुसलमान है तो मुसलमान के हृदय में परमात्मा है। हमें अपने अंदर झांक कर देखने की आवश्यकता है और यदि हमने अपने आप को देख लिया, समझ लिया, तो हमें परमात्मा के दर्शन हो जाएंगे। तो इस तरह से हमने इस पाठ के माध्यम से ललदद्य के जो चार वाख दिए गए हैं उनका हमने अध्ययन किया। आइए अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ समझते हैं। पहला शब्द है वाख। वाख का अर्थ है वाणी, शब्द या कथन। यह चार पंक्तियों में बद्ध कश्मीरी शैली की गेय रचना है। कच्चे सकोरे, जिसका अर्थ है स्वाभाविक रूप से कमजोर। मिट्टी का जो पात्र होता है उसे कच्चा सकोरा कहा जाता है।
रस्सी कच्चे धागे की, इसका अर्थ है कमज़ोर और नाशवान सहारे। नाव, जीवन रूपी नाव। सम, अंतःकरण तथा बाह्य इंद्रियों का निग्रह। समभावी, समानता की भावना। खुलेंगी सांकल बंद द्वार की, चेतना व्यापक होगी, मन मुक्त होगा। गई न सीधी राह, जीवन में सांसारिक शलशदमों के रास्ते पर चलती रही। सुसुम सेतु, सुषुम्ना नाड़ी रूपी पुल, हठयोग में शरीर की तीन प्रधान नाड़ियों में एक नाड़ी जिसको सुषुम्ना कहा जाता है। जेब टटोली आत्मालोचन किया, कौड़ी न पाई, कुछ प्राप्त न हुआ। माझी, ईश्वर, गुरु या नाविक। उतराई, सदकर्म रूपी मेहनताना। थल थल सर्वत्र। शिव, ईश्वर। साहिब, स्वामी, ईश्वर। आइए इस पाठ का प्रश्नोत्तर करते हैं। पहला प्रश्न है, रशी शब्द यहाँ किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है? उत्तर, कवयित्री ने रस्सी शब्द का प्रयोग सांसों अथवा प्राणों के लिए किया है। यह रस्सी कच्चे धागे की बनी हुई है, अत्यंत कमजोर और नाशवान है। यह रस्सी जीवन रूपी नौका को संसार रूपी सागर में खींच रही है। दूसरा प्रश्न है, कवयित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास क्यों व्यर्थ हो रहे हैं? उत्तर है, कवयित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास इसलिए व्यर्थ हो रहे हैं क्योंकि उसके प्रयास स्वाभाविक रूप से कमजोर हैं। उसके प्रयास मिट्टी के कच्चे सकोरे के समान हैं जो पानी के गिरते ही नष्ट हो जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, कवयित्री का घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? उत्तर, कवयित्री का घर जाने की चाह से तात्पर्य है मुक्ति की कामना। संसार में सभी प्राणी परमात्मा के ही अंश हैं। आत्मा की कोशिश होती है कि वह परमात्मा से एकाकार हो जाए। परमात्मा को पाने की इच्छा ही घर जाने की चाह है। प्रश्न चार, भाव स्पष्ट कीजिए। क, जेब टटोली कौड़ी न पाई।
उत्तर, कवयित्री का यह मानना है कि हठयोग की साधना से लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती, क्योंकि साधक ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी के चक्कर में ही भटकता रह जाता है। समय बीत जाने के बाद वह आत्मालोचन करता है तो उसे लगता है कि उसका जीवन व्यर्थ ही चला गया, अर्थात वह जैसा था वैसा ही रह गया। ख, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, न खाकर बनेगा अहंकारी। उत्तर, कवयित्री यह कहती है कि खा खा कर मनुष्य केवल शरीर और इंद्रियों का भरण पोषण करता है, अतः उसे कुछ भी प्राप्त नहीं होता। मनुष्य भोग विलास के द्वारा इंद्रियों की विषय वासनाओं की पूर्ति में लगा रहता है, किंतु उसकी तृष्णा तृप्त नहीं होती। वह ईश्वर की भक्ति से वंचित रह जाता है। न खाकर वह अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण कर लेता है, किंतु ऐसी साधना से उसके अंदर अहंकार उत्पन्न हो जाता है। व्रत उपवास रहकर ही वह स्वयं को ईश्वर भक्त समझने लगता है। व्रत उपवास धर्म के बाह्य आचरण है, वास्तविक धर्म नहीं। अहंकार आने पर ईश्वर की प्राप्ति संभव नहीं है। प्रश्न संख्या पांच, बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए ललद्यद ने क्या उपाय सुझाया है? बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए ललद्यद ने यह उपाय सुझाया है कि हमें समानता की भावना को अपनाना चाहिए। वह साधक अंतःकरण तथा बाह्य इंद्रियों को नियंत्रित कर हृदय में समभाव को अपना लेगा, तभी उसकी चेतना व्यापक होगी और उसका मन मुक्त होगा। प्रश्न संख्या छह, ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठयोग जैसी कठिन साधना भी करते हैं, लेकिन उससे भी लक्ष्य प्राप्ति नहीं होती। यह भाव किन पंक्तियों में प्रकट हुआ है? उत्तर, आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जेब टटोली कौड़ी न पाई, माझी को दूं क्या उतराई। प्रश्न संख्या सात, ज्ञानी से कवयित्री का क्या तात्पर्य है? उत्तर, ज्ञानी से कवयित्री का तात्पर्य है हिंदू मुसलमान तथा ईश्वर में भेदभाव न मानना और अपने आप को पहचानने वाला साधक। इस पाठ से संबंधित अन्य प्रश्नों का भी अभ्यास करते हैं। प्रश्न आठ, हमारे संतों, भक्तों और महापुरुषों ने बार-बार चेताया है कि मनुष्यों में परस्पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होता, लेकिन आज भी हमारे समाज में भेदभाव दिखाई देता है। क, आपकी दृष्टि में इस कारण देश और समाज को क्या हानि हो रही है?
हमारे समाज में जाति, धर्म, भाषा, संप्रदाय आदि के नाम पर भेदभाव किया जाता है। इससे समाज और देश को बहुत हानि हो रही है। इससे समाज हिंदू मुसलमान में बंटकर सौहार्द और भाईचारा खो बैठा है। दोनों एक दूसरे के शत्रु नजर आते हैं। त्योहारों के समय इनकी कट्टरता के कारण किसी न किसी अनहोनी की आशंका बनी रहती है। इसके अलावा समय असमय दंगे होने का भय बना रहता है। इसे कानून व्यवस्था की समस्या उठ खड़ी होती है तथा विकास पर किया जाने वाला खर्च अकारण नष्ट होता है। ख, आपसी भेदभाव को मिटाने के लिए अपने सुझाव दीजिए। आपसी भेदभाव मिटाने के लिए लोगों को सहनशील बनना होगा, सर्वधर्म समभाव की भावना लानी होगी तथा कट्टरता त्याग कर धार्मिक सौहार्द का वातावरण बनाना होगा। सभी धर्मों के अनुयायियों के साथ समानता का व्यवहार करना होगा तथा वोट की खातिर किसी भी धर्म विशेष का तुष्टिकरण बंद करना होगा ताकि अन्य धर्मानुयायियों को अपनी उपेक्षा न महसूस हो। प्यारे विद्यार्थियों, हमें इस कथन से यह शिक्षा मिलती है कि हमें समाज में आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए। कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जिससे कि आपस में तनाव बढ़े या हम एक दूसरे के शत्रु बन बैठें। आपसी मेल मिलाप से ही देश में, समाज में शांति स्थापित होगी और हम विकास के पथ पर अग्रसर होंगे। किसी भी समाज में आगे बढ़ने के लिए आवश्यक है कि समाज में शांति हो। हम कोई भी ऐसा कार्य न करें जिससे कि समाज में सांप्रदायिक सद्भाव को ठेस पहुंचती हो। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने ललदद्य के चार वाखों का अध्ययन किया। आशा करता हूं कि इन वाखों को समझने में आपको इससे काफ़ी मदद मिलेगी और आप इसी तरह से अध्ययन करते रहें। अगली कक्षा में एक नए विषय वस्तु के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। धन्यवाद।